हेलो फ्रेंड्स, आरजे ओटो टेक चैनल में आपका स्वागत है, मैं आपका दोस्त रहू हूँ, आज हम लोग एक नया टोपिक लेके आये हैं, सिरीज कानेक्शन और पेरेलल कानेक्शन किसको बोला जाता है, तो इसके बारे में आज हम लोग जानेंगे, कि सिरीज और जो पेरेलल कानेक्शन है, आभी के गारियों में दिखिए, सिरीज कानेक्शन आपको नहीं मिलेगा, जदा तर गारियों में पेरेलली आपको कानेक्शन मिलेगा, जो मैं आभी आप लोगों को जो डायेगरम बना के मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, सिरीज कानेक्श को क्यूं हटाना पड़ा company नेता है तो यह मेंड टोपिक है आज हम लोग बात करेंगे series connection और parallel correction किसको बला जाता है तो चलिए वीडियो को start करते हैं वीडियो को start करने से पहले अगर अगर मेरे चनल पर नहीं है तो प्रिस मेरे चनल को subscribe कर दीजएगा वो like, share, comment कर दीजएगा तो चलिए वीडियो को start करते हैं आप यहाँ पे skin में देख सेकते हैं जो पहले जो गारी आता था जादातर गारीयों में series connection रहता था series connection जैसे कि आमारा यहाँ पे CKP sensor का data अलग-अलग मोडिलों पर अलग-अलग data बेजना परता था तो इसके लिए इसको हटाने का जो main मक्सद है क्योंकि अगर अलग-अलग मोडिलों पर अलग-अलग data बेजना परता तो इसके लिए आमों का जो wiring का जो harness रहता यह बहुत मूटा हो जा रहाता तो इसके लिए और weight भी बहुत ज़्यदा हो रहाता तो इसके लिए कंपेनियों ने series connection को हटाके अभी parallel connection कर दिया तो इसमें बहुत cost भी आ रहा था तो इसके लिए मैं आभी आपको दिखाऊंगा जो पहले जो series connection था कुछ इस तरीके से था देखिए यहाँ पर series connection तो यह ECM, EPS, TCM, SRS, BCM, ABS और CLU यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग अगर इसमें जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा जो जितने भी module है इसमें सब में series connection दिया हुआ है अगर यहाँ पर अगर wire अगर काट जाता है तो तो बाकी जितना जो modules हैं यह communication करना बन कर देगा तो इसमें भी एक दिक्कत था series connection में तो इसके लिए अभी जितना भी गारी है सब में अभी parallel connection दिया हुआ है क्योंकि अगर एक एक line में भी कुछ problem आता है तो बाकी जितने भी modules रहते इसमें जो ECM के साथ communication बन हो जा रहा था तो इसलिए series connection था इसको हटाना पड़ा तो यहाँ पर जो मेरा उपर में एक diagram मैंने बनाया तो आप देख सकते यहाँ पर जो series connection में बनाया मैंने इसको तो पहले क्या होता था जो positive line है यह बाल में दीखिए यह एक line पर जो series connection दिया हुआ है और negative दीखिए यहाँ पर last से यहाँ पर battery तक गिया है तो अगर यहाँ पर दीखिए यहाँ पर अगर यहाँ पर अगर मेरा जो पयार है यह अगर यहाँ पर काट जाता है तो यह पूरा जितना भी बाल्ब है यह बाल्ब जलना बन हो जाएगा यह यह नहीं जलेगा तो तो दीखिए series connection देने का जो problem था अगर यहाँ पर भी वयार काट हो जाता था यहाँ पर यह यह वयार काट हो जाता था तो दीखिए जो light है यह काम नहीं कर रहा है यहाँ पर काट हो जाता है तेनों लाइट खाम करना बन कर देगा अगि यहाँ पे काट होजाता तो यह भाइट माइट कम करेगा नहीं जलेगा तो यह से सिरिज कानक्षेन दिया हुआ था तो अभी गरियों में जिसे यहाँ पे आप मॉडूल्स को देख सकते तो अगर इसमें अगर यहाँ पर अगर पयार अगर काट हो जाता है तो तो यह जितना भी मोडूल है यह ECM के साथ communication नहीं होगा तो series connection कुछ इस तरीके से था अगर देखिए अगर यह ऐसे जैसे कि CKP sensor का data लेना है तो जो series connection था CKP sensor का data जितने भी मोडूल्स है देखिए जो ECM है ECM पर यह data देखिता था जैसे कि आप जो आपका ABS है, cluster है तो यह से अलग-अलग मोडूलों पर इसका जो CKP sensor का data अलग-अलग मोडूल्स पर जाता था तो इसके वज़े से अम लोगों का जो wire का weight है यह weight भी जदा हो रहा था और costing भी जदा हो रहा था और गार में भी weight जदा हो रहा था तो इसलिए series connection को weight कम करने के लिए और costing कम करने के लिए series connection को हटाना परा तो आभी हम लोग आभी तो हम लोग series connection के बार में बात कर रहे तो आभी जो आभी का गरियों में जो parallel connection आया है तो इसको आभी डेखेंगे तो देखिए यहापर जो यहापर लिखा हुआ है parallel connection तो parallel connection ऐसे रहता है जिसे कि ECM और cluster के बीच में दिखिए दो लाइन टाना है देखिए can high और can low है यहापर यहापर मैं लिख देता हूँ और can h और can l यहापर देख सकते आप तो यह जो दो लाइन है यह दिखिए डाइरेक्ट ECM से cluster पर यह दोनों main line जो can line है यह cluster पर गया है तो इसमें देख सकते आगर यहापर अगर wire अगर cut हो जाता है तो ECM दीखिए यहापर जितने भी modules है ECM के साथ communication होगा यह communication बन नहीं होगा अगर यह connection cut हो जाता है तो यह can low से communication करेगा तो यह हो सकता है इसमें कुछ problem आना से dtc generate हो सकता है नहीं dtc generate हो जाएगा अगर can line में कुछ problem होता है तो पर यह connection इसलिए दिया गया क्यूंकि अगर बीच में कहीं पर भी wire का कुछ problem हो तो हमारा यह module बाकि जितना भी modules है यह काम करना बन ना करें तो इसके लिए parallel connection के यहाँ पर देख सकते आप नीचे जिसे कि यहाँ पर सिर्फ वायर ने जो series connection है इसमें अगर जिसे कि यहाँ पर ABS module अगर खराब हो गया है जो ABS module है यह अगर यह module अगर खराब हो गया है यह BCM यहाँ पर खराब हो गया है तो देखिए इसके बात जितना भी module रहेगा तो यह communication करना बन हो जाएगा तो इसमें कुछ जिसे यहाँ पर यह खराब हो जाएगा तो बात कर जो इतना भी module से यह काम कर रहा है सिर्फ ABS module आपका काम नहीं कर रहा है तो parallel connection का यही main काम है अगर यह जिसे कि यहाँ पर TCM या EPS module यह अगर यहाँ पर खराब हो जाता है तो देखिए यह line अभी ठीक है तो यह काम बाकी जितना भी module से यह काम करेगा तो यहाँ पर दिखिये can high और can low यहाँ उपर में can high और n cease can low है दिखिए इस वाइर के साथ ए दोनों वायर के साथ भाकी जितना भी module से इसका साथ अगर यहाँ पर भी यह वयर काट जाता है तो दिखें बाकी जितना भी मोडूल से यह काम कर रहा है यह काम बन नहीं करेगा तो यही है जो प्रेलर कनेक्शन जो दिया है तो इसका काम ऐसे ही करेगा यह तो इसमें देगी आप जो वयर हरने से यह आपका मोटा भी नहीं होगा इसमें वैट भी कम होगा और जो कोस्टिंग है यह कोस्टिंग भी कम हो गया है तो प्रेलर कनेक्शन आप देख सकते हैं इस तरह रहता है तो प्रेलर कनेक्शन में जो वर सिरीज कनेक्शन में क्या आं अगर आप लोगों को यह वीडियो देखके अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा वो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा तेंक यू